हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लाइव ट्रेड करेंगे euro USD currency pair 15 minute के टाइम फ्रेम में। दोस्तों यहां से अगर आप देखेंगे मैंने एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ किया है और यहां से इस ट्रेंड लाइन को मार्केट ने ब्रेक डाउन किया है। यहां पे बहुत सारे लोग शॉर्ट करेंगे, लेकिन दोस्तों मार्केट यहां से सपोर्ट लेने के बाद अप डायरेक्शन में जा सकता है। तो यहाँ पे हम स्टॉप लॉस रखेंगे और टारगेट ऊपर वाले लेवल पर रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे गाइज अगर आप देखेंगे तो कल की तरह सेम सेटअप मुझे यहाँ पे नजर आ रहा है, ठीक है। कल भी इस तरीके के सेटअप पर ही हमने ट्रेड को प्लेस किया था और दोस्तों आज भी मेरे पास मल्टीपल रीजन है इस ट्रेड को बाय डायरेक्शन में प्लेस करने का। तो सबसे पहले हम हमारी ट्रेड को यहाँ से 0.10 लोअर साइज के साथ बाय डायरेक्शन में प्लेस कर देंगे। तो गाइज यहाँ से मैंने ऑर्डर प्लेस कर दिया है और यहाँ पे दोस्तों हमारी ट्रेड प्लेस हो चुकी है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे स्टॉप लॉस के बारे में। स्टॉप लॉस गाइस कोई ज़्यादा बड़ा नहीं देने वाले हैं, प्रीवियस सपोर्ट लेवल, ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है। और अभी जो मार्केट ने लो लगा है जस्ट नीचे यहाँ पे रखेंगे हम स्टॉप लॉस। और टारगेट की अगर बात करें तो दोस्तों टारगेट भी जो मार्केट ने लेटेस्ट प्रीवियस हाई बनाया है दोस्तों इसके थोड़ा सा हम नीचे रखेंगे कुछ इस वाले लेवल पे, क्योंकि यहाँ से मुझे एक रजिस्टेंस जैसा नज़र आ रहा है। प्रीवियस डाटा को अगर यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं, ओके यहाँ पे सही है हमारा टारगेट इस लेवल का है। यहाँ से हम इजीली टारगेट अचीव कर सकते हैं, कोई बड़ा टारगेट यहाँ पे नहीं रखने वाले हैं, ठीक है। सपोर्ट लेवल से थोड़ा पहले ही हम हमारे टारगेट को रखेंगे। तो हमारा टारगेट है thirteen thousand three hundred thirty three का हमारा टारगेट है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो हमारी ट्रेड भी प्लस में आ चुकी है, वन डॉलर प्लस अभी इस ट्रेड में हमारा प्रॉफिट शो कर रहा है। तो गाइस वीडियो को कंप्लीट देखिए, वीडियो के एंड में हम सब कुछ इन डिटेल समझने वाले हैं, किस लॉजिक के साथ, किस रीजन के साथ मैंने अपनी ट्रेड को बाय डायरेक्शन में प्लेस किया है, क्या क्या रीजंस मैंने देखा है। जब भी हम लाइव मार्केट में ट्रेड करते हैं, अगर आप स्टॉक मार्केट में ट्रेड करते हैं या फिर फॉरेक्स में ट्रेड करते हैं, तो लाइव मार्केट में किस तरीके से हमें एक एनालाइज करना होता है, किस तरीके से कंफर्मेशन लेना होता है, इसके बाद ट्रेड को प्लेस करना होता है, तो इसके बारे में आपको एक आइडिया मिलेगा। वीडियो को कंप्लीट देखिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए। चैनल पर अगर आप पहली बार हो तो यार चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।
तो चलिए
चलिए गाइस सबसे पहले हम यहाँ से हमारे स्टॉप लॉस को मॉडिफाई कर लेंगे। स्टॉप लॉस की जो प्राइस देने वाले हैं thirty three thousand ninety six का यहाँ पे स्टॉप लॉस को मॉडिफाई करेंगे। ऑर्डर मॉडिफाई हो चुका है और यहाँ पे दोस्तों आप देख पाएंगे रेड कटी लाइन, यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस अभी मॉडिफाई हो चुका है। टारगेट की अगर बात करें दोस्तों, टारगेट के लिए यहाँ से जो आपको हॉरिजॉन्टल लाइन नज़र आ रही है, इस वाली हॉरिजॉन्टल लाइन पे यहाँ पे हमारा टारगेट रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे stop loss and target intact है दोस्तों, यहाँ पे इस लेवल का हम इजीली टारगेट रखेंगे और one is to one plus ही हमारा यहाँ से रिस्क एंड रिवार्ड रेशियो है। तो let's see guys market किस तरीके से परफॉर्म करता है, आगे देखते हैं।
यहाँ से गाइस अगर आप देखेंगे तो मार्केट अप डायरेक्शन में जाना स्टार्ट कर दिया है। बड़ी सी यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनाई है और प्रॉफिट की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइव डॉलर के आसपास यहाँ से अभी हमारा प्रॉफिट यहाँ पे शो करने लगा है। कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों कह सकते हैं हमारी परफेक्ट जगह एंट्री हुई है। अगर थोड़ा लेट हो जाते तो शायद ये वाला प्राइस नहीं मिलता, क्योंकि मार्केट ने अप डायरेक्शन में जाना स्टार्ट कर दिया है। तो let's see guys market आगे किस तरीके से परफॉर्म करता है, क्या हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट होगा या फिर हम टारगेट को अचीव कर पाएंगे, ये देखना बहुत इंटरेस्टिंग है। तो देखते हैं आगे मार्केट किस तरीके से परफॉर्म करता है, मैं आपको अपडेट करता हूँ गाइस। यहाँ पे गाइस आप देखेंगे मार्केट ने बड़ी सी ग्रीन कैंडल बना दी है और हमारा प्रॉफिट यहाँ पे लगभग इलेवन डॉलर के आसपास चल रहा है, यानी जो हमारा टारगेट था, टारगेट यहाँ पे मार्केट ने अचीव कर दिया है। देख सकते हैं यहाँ पे इलेवन डॉलर प्लस यहाँ से प्रॉफिट चल रहा है। तो वह मैं अपने प्रॉफिट को यहाँ पे बुक कर लूँगा गाइस। यहाँ पे अपनी ट्रेड को क्लोज कर देंगे हम इलेवन डॉलर प्लस यहाँ पे ट्वेल्व डॉलर के आसपास यहाँ से प्रॉफिट चल रहा है। चलिए दोस्तों इलेवन डॉलर प्लस यहाँ से हमने प्रॉफिट को बुक कर लिया है। यहाँ पे दोस्तों मैंने अपने प्रॉफिट को बुक क्यों किया है, चलिए उसके बारे में भी यहाँ से समझ लेते हैं। देखिए यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ये मार्केट का एक रेजिस्टेंस लेवल की तरह रिएक्ट कर सकता है गाइज। इस वाले लेवल पे यहाँ पे जो हमने टारगेट रखा था इस लेवल पे क्यों रखा था, हो सकता है मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस लेने के बाद एक डाउनफॉल करना स्टार्ट कर दे, क्योंकि ये एक आ, मार्केट रेजिस्टेंस की तरह फेस कर सकता है, तो हम रिस्क नहीं लेना चाहते। चलिए दोस्तों यहाँ से अब हम लॉजिक को समझ लेते हैं, किस लॉजिक के साथ किस रीजन के साथ ट्रेड को प्लेस किया था। फर्स्ट रीजन की अगर बात करते हैं गाइस, यहाँ से मैंने एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ किया है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आप देखेंगे मार्केट एक अप ट्रेंड में है, एक हायर हाई की तरह परफॉर्म कर रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे मार्केट अभी एक अप ट्रेंड में है। ये है दोस्तों हमारा रीज़न नंबर वन, ठीक है। यहाँ पे ट्रेंड को फॉलो करते हुए हमने ट्रेड को प्लेस किया है। रीज़न नंबर टू की अगर बात करते हैं तो गाइस यहाँ से आप देख सकते हैं ये वेव नंबर थ्री का एक मार्केट के लिए मेजर सपोर्ट लेवल है, ठीक है। तो यहाँ से मार्केट देखिए सपोर्ट लिया, यहाँ सपोर्ट लिया और यहाँ सपोर्ट लेने के लिए आया। तो दोस्तों ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है मार्केट के लिए। रीज़न नंबर थ्री काफ़ी सिंपल है गाइज। यहाँ से अगर आप देखेंगे, चलिए मैं आपको यहाँ से फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल को यहाँ पे चेक करवाता हूँ, जिससे कि आप अच्छे से समझ पाएंगे ये लेवल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। देखिए हम यहाँ से क्या करेंगे, बॉटम से टॉप तक फिबोनाची को ड्रॉ कर देंगे।
यहाँ पे दोस्तों हमने बॉडी टू बॉडी फिबोनाची को ड्रॉ किया है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ से अगर आप लेवल देखेंगे तो ये लेवल इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, तो गाइज यहाँ पे आपके लिए नज़र आएगा फिबोनाची का 38% का रिट्रेसमेंट लेवल। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल होता है ये। तो इस तरीके से दोस्तों हमने आज की ट्रेड को थ्री रीजन के साथ यहाँ से प्लेस किया था बार डायरेक्शन में, और दोस्तों इजीली यहाँ पे मार्केट ने हमारा टारगेट अचीव कर दिया है। तो इस तरीके से दोस्तों हमारे लिए लाइव मार्केट में एक एनालाइज करना होता है, इसके बाद ही ट्रेड को प्लेस करना होता है। तो जब भी आप ट्रेड को प्लेस करें तो आपके पास भी इस तरीके के रीजंस होना चाहिए, इसके बाद आप ट्रेड को प्लेस करेंगे तो दोस्तों इजीली आपने टारगेट को आप अचीव कर पाएंगे। तो हो सकता है गाइस यहाँ से मार्केट अप चला जाए या फिर डाउन चला जाए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे दोस्तों अगर हमारी एंट्री की बात करें तो देखिए इस लेवल का दोस्तों हमने एंट्री लिया था और दोस्तों यहाँ पे हमने रख दिया था हमारा स्टॉप लॉस इस वाले लेवल पे, और यहाँ पे दोस्तों इतना बड़ा यहाँ पे मूव हमने कैच कर लिया। तो इस तरीके से दोस्तों आज की ट्रेड में दोस्तों एक छोटा सा प्रॉफिट यहाँ से बुक किया है हमने, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे एक बड़ा रूम हमारे पास नहीं था। देखिए इस लेवल का हो सकता है मार्केट डाउनफॉल भी कर सकता है, इसलिए हमने बड़ा टारगेट यहाँ पे आ, नहीं रखा था। तो दोस्तों लाइव मार्केट में जब भी आप ट्रेड करें तो इस तरीके से एनालाइज करें, इस तरीके से कंफर्मेशन लें, इसके बाद ही आपको ट्रेड प्लेस करना। आज की इस लाइव ट्रेडिंग वीडियो से थोड़ा कुछ लर्निंग को मिला होगा लाइव मार्केट में किस तरीके से हमें ट्रेड प्लेस करना होता है और किस तरीके से कंफर्मेशन लेना होता है। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा कुछ लर्निंग को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। दोस्तों हम मिलेंगे आपको नई और भी एक लर्निंग वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye दोस्तों।